हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में आपको हैवेल्स कंपनी के led bulb के आपको बताने वाला हूं। ये Havells bulb अभी मार्केट में सबसे ज़्यादा बिक रहा है और इस बल्ब में देखिए क्या-क्या चीज़ आपको डिफरेंस देखने को मिल रहा है और इस led ख़राब हो जाते हैं तो आप इसको repair करने में थोड़ा आपको मुश्किल लग रहा है। आसान तरीके से समझाने वाला हूँ इस बल्ब को किस तरह से रिपेयरिंग करेंगे और कैसे खोलेंगे इसको बहुत ही आसान तरीके से। इसमें देखिए आप बिना सोल्डरिंग आयरन के भी इस बल्ब को बहुत ही आसानी से खोल सकते हैं। तो इसमें देखिए आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं 9 वाट का यहाँ पे led bulb देख सकते हैं। ये हमारा देख सकते हैं 850 लुमेंस का यहाँ पे led bulb है। देखिए कुछ ना कुछ यहाँ पे कम है, देख सकते हैं। और यहाँ पे कितने घंटे का यहाँ पे देख सकते हैं और ये सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इसी तरह से ये बल्ब जो है आजकल मार्केट में सबसे ज़्यादा बिक रहे हैं। तो देख सकते हैं ऐसा बल्ब आपके घर में भी जलाते हैं तो एक दिन वो भी बल्ब कभी ना कभी ख़राब हो ही जाएगा। तो अगर आप भी उस बल्ब को रिपेयरिंग करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देख लीजिएगा दोस्तों। आप इस वीडियो को ज़रा सा भी स्किप करके बिल्कुल मत देखना, क्योंकि स्किप करके हमारा वीडियो देखेंगे तो इस बल्ब के बारे में आपको कुछ भी जानकारी नहीं मिलने वाला है। तो देखिए सबसे पहले इस बल्ब को मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ इस बॉक्स से। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये बल्ब जो है आपका डिज़ाइन देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पे बना हुआ है। और इसका डिज़ाइन को देखने के बाद में आपको क्या चीज़ डिफरेंस देखने को मिल रहा है। देखिए यहाँ पे आपको सबसे पहला जो डिफरेंस देखने को मिल रहा है, यहाँ पे बी ट्वेंटी टू कैप जो लगा रहता है वो कैप यहाँ पे देख सकते हैं कितना ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिल रहा है। अब देखिए आपको मैं दिखाता हूँ, एक Havells का led bulb है यहाँ पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसमें बी ट्वेंटी टू कैप जो है वो लगा हुआ है और इसको देखिए सोल्डिंग आयरन की सहायता से इसमें हम खोल सकते हैं इसकी ड्राइवर सर्किट को। पर यहाँ पे देख सकते हैं इसमें हमारा बी ट्वेंटी टू कैप बिल्कुल नहीं लगा हुआ है, ये सेट यहाँ पे बना हुआ है। तो इसको देखिए हम कैसे खोलेंगे और बिना सोल्डिंग आयरन की इसको कैसे निकालेंगे, तो ये चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ, बिल्कुल गौर कीजिएगा दोस्तों। तो अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि मैं इसी तरह का वीडियो आपके लिए हर रोज़ लेके आते रहता हूँ दोस्तों। कुछ ना कुछ आपको सीखने को ज़रूर मिलते रहेगा दोस्तों। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको ही फ़ायदा मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ इस बल्ब को। आपको सबसे पहले आपको जला के भी दिखा देता हूँ इस बल्ब को। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा सीरीज बोर्ड का होल्डर है और इस बल्ब को यहाँ पे मैं जलाता हूँ और देखिए यहाँ पे कितना ज़्यादा यहाँ पे रोशनी मिल रहा है। ये 850 लुमेंस का led bulb है, देख सकते हैं ये 9 वाट में है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये Havells कंपनी का led bulb है ये भी, और ये हमारा 12 वाट का है। और यहाँ पे देख सकते हैं 1260 लुमेंस का यहाँ पे led bulb है। तो देखिए इसको भी हम एक बार जला के देखते हैं कि इसमें कितना ज़्यादा रोशनी मिल रहा है। अब देखिए कितना ज़्यादा रोशनी में आपको फ़र्क दिखाई दे रहा है, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। देख सकते हैं कुछ ये यहाँ पे ज़्यादा दिख रहा है या फिर सेम तरीके से दिख रहा है। एक बार मैं दोबारा आपको यहाँ पे जला के दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे कुछ कम दिख रहा है, ये आपको भी पता चल चुका है और इसमें जो लिखा है और ये नया बल्ब है तो आपको भी पता चल ही चुका है। तो देखिए कितने लुमेंस में भी कितना सा आपको फ़र्क पड़ जाता है, वाट में कितना फ़र्क पड़ जाता है, आपको रोशनी कम मिलने लगता है। तो ये जो चीज़ आपको जानकारी मिल ही गया होगा। पर इस बल्ब को अगर आप कभी भी रिपेयरिंग करना चाहते हैं, खोलना चाहते हैं, तो देखिए इस बल्ब में तो आपको पता हो चुका है कि इसमें हम इसको डिसोल्डिंग करेंगे तो ये हमारा सर्किट जो है वो बाहर निकल जाता था, या फिर यहाँ से खींचेंगे तो ये हमारा बी ट्वेंटी टू कैप जो है वो बाहर निकल जाता था। पर इस बल्ब में ऐसा कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल ये प्लास्टिक में बना हुआ है, डायरेक्ट इसको होल्डर में लगाया जा सकता है। देखिए इस तरह। तो इसको देखिए मैं आपको सबसे पहले इसको खोल के आपको दिखाऊंगा। यही गलती आप कभी मत कीजिएगा कि इसको बिना सोचे समझे इसको तोड़ दीजिएगा। तो तोड़ने का काम बिल्कुल मत कीजिएगा, ये बिना सोल्डिंग आयरन के भी ये खुल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले इसका डिफ्यूज़र को खोलने का प्रोसेस जो है वो मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ। इसमें देखिए आप इसी तरह से कीजिएगा जो पहले पुराने बल्ब में करते थे उसी तरह ये भी खुल जाएगा। देखिए तो ये भी खुल जाएगा इसी तरह से, यहाँ पे ज़्यादा आपको दिक्कत नहीं आएगा। ये क्या होता है, फर्स्ट टाइम जो होता है वो थोड़ा सिलिकॉन लगा रहता है। देखिए इसी तरह से ये भी खुल जाएगा बहुत ही आसान तरीके से। अब इसका देख सकते हैं यहाँ पे क्या-क्या चीज़ लगा हुआ है वो आप गौर कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे सब कुछ यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, जो आप देखते हैं वही चीज़ यहाँ पे मिल रहा है रियल में। तो देख सकते हैं यहाँ पे सिलिकॉन वगैरह सब कुछ यहाँ पे लगा रहता है, तो इसी कारण से देखिए तो इसको यहाँ से मैं सबसे पहले इसको निकाल देता हूँ, ताकि मैं इस प्लेट को भी मैं आपको निकाल के दिखाने वाला हूँ। कभी भी अगर आप रिपेयरिंग करना चाहते हैं तो सही तरीके से अगर आप खोल नहीं पाएंगे तो टूट जाएगा, और टूटने के बाद में आप उस led bulb को रिपेयरिंग करना चाहेंगे तो रिपेयरिंग होने के बाद में उसको सेट नहीं कर पाएंगे। तो देखिए इसको यहाँ से मैं देखिए इस तरह से इसको पूरी तरीके से इसका देखिए काट के निकाल दिया हूँ मैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे भी ब्रिज रेक्टिफायर यहाँ पे लगा हुआ है, आईसी लगा हुआ है। देख सकते हैं यहाँ पे एमओवी के देख सकते हैं एमओवी का जगह है। यहाँ पे देख सकते हैं फेस और न्यूट्रल यहाँ पे डायरेक्ट कनेक्शन है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो पे देख सकते हैं ये भी Havells कंपनी का यहाँ पे ओरिजिनल एमसीपीसीबी यहाँ पे लगा हुआ है, देख सकते हैं। और देखिए यहाँ पे क्या-क्या चीज़ इसके अंदर में देखने को मिलता है वो भी आज आपको मैं दिखाने वाला हूँ। तो देखिए इसको सबसे पहले ओपन करने के लिए यहाँ पे देखिए आपको किसी भी तरह का डिसोल्डिंग करने की आवश्यकता नहीं है। आप इस तरह से देखिए पतले पेचकस या किसी भी स्क्रू ड्राइवर लीजिएगा और यहाँ पे देखिए इसमें से देखिए आपको लेके आना है और इस जगह से हल्का हल्का करके ऊपर की साइड आपको लेके जाना है। देखिए देखिए एक एक करके आपको निकालते जाना है। देखिए ये स्क्रू टाइप का यहाँ पे देखिए ये निकल जाएगा। ये पेंच आपको दोनों को निकाल लेना है इसी तरह से, सेम तरीका है इसमें भी निकालने के लिए। देखिए तो देखिए ये बहुत ही आसानी से ये निकल जाता है। और निकालने के बाद में देखिए ये दो वायर यहाँ पे देखने को मिलेगा जो कनेक्शन रहता है। देखिए अब इसमें क्या करना है, आपको यहाँ से लेके आना है और इस जगह पे देखिए, देखिए कितनी आसान तरीके से ये निकल जाता है। देखिए और इसके अंदर में क्या-क्या चीज़ लगा होता है वो चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए अब इसको रिपेयरिंग करने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। आप इसको देख सकते हैं, इसके हाउसिंग इस तरह का डिज़ाइन किया रहता है। इसके अंदर में देखिए सर्किट बिल्कुल नहीं रहता है, जो भी रहता है इसमें रहता है। देखिए अब देखिए आपका किसी भी तरह का हाई वोल्टेज से हो जाता है तो यहाँ पे देख सकते हैं ये फ्यूजेबल रेजिस्टेंस यहाँ पे लगा हुआ है, इसको आप चेक कर लीजिएगा। यहाँ पे अगर ख़राब हो जाता है किसी भी तरह का बिजली चमकने की वजह से या फिर हाई वोल्टेज हो जाता है तो ये तीनों चीज़ यहाँ से ख़राब हो जाएंगे, शॉर्ट हो जाएंगे। तो ये तीनों चीज़ को आपको चेंज करना होता है बस। अगर यहाँ से आगे कुछ प्रॉब्लम होता है तो अलग की बात है, लेकिन सबसे पहले यही तीनों चीज़ को आपको चेंज करना पड़ेगा जब किसी हाई वोल्टेज या फिर बिजली चमकने की वजह से। अभी बरसात के मौसम में हो सकता है बिजली चमकने की वजह से भी ख़राब हो जाते हैं कभी-कभी led bulb. तो देखिए इसी तरह से आपको ये चेंज करना है। और इसमें देखिए किसी भी तरह का कोई सोल्डिंग करना आपको बिल्कुल नहीं लगेगा। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से निकाल सकते हैं और इसको लगा सकते हैं बिल्कुल। देखिए देखिए यहाँ पे बिल्कुल आसानी से ये निकल भी जाएगा और आप इसको लगा भी सकते हैं, देख सकते हैं। तो आप इसी तरह से इस बल्ब को बिना सोल्डिंग आयरन की सहायता से इसको बहुत ही आसान तरीके से इसको रिपेयरिंग कर सकते हैं। तो अब देखिए इसको क्या करना है, अगर आप किसी भी तरह का इसको सेटिंग नहीं करने आता है आपको तो देखिए मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप गलती से खोल लिए तो आपको लगाना कैसे है, तो देखिए इस जगह पे देखिए आपको दोनों होल में लेके जाना है। देखिए दोनों होल में लेके गए और इसको थोड़ा सा इस तरह से करके प्रेस कर दीजिएगा। देखिए ये घुस गया इस साइड में, इधर भी आ गया पॉइंट। देखिए अब यहाँ पे देखिए इसी तरह से लेके आइएगा और इसको दोबारा इस जगह पे लेके आके प्रेस कर दीजिएगा। देखिए इस तरह से दोनों को प्रेस कर दीजिएगा तो ये आराम से सेट हो जाएगा। देखिए अब इसका डिफ्यूज़र को देखिए मैं लगा के आपको दिखा देता हूँ। अब देखिए इसका डिफ्यूज़र को मैंने लगा दिया। अब देखिए इसको मैं जला के भी एक बार दिखा देता हूँ क्या ये वाकई में जल रहा है कि मैंने कुछ ख़राब कर दिया।
तो देखिए यहाँ पे बल्ब जो है जल रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है अभी। तो मैंने देखिए इसको खोल के पूरी तरीके से आपको सर्किट को दिखाया, इसमें क्या क्या चीज़ ख़राब होते हैं, तो किस चीज़ को बदलना चाहिए, किस कारण से ख़राब होंगे, तो देखिए मैं मैंने बता दिया है। अगर आपका एम सी पी सी बी पूरी तरीके से ख़राब हो जाता है तो आप उसको रिप्लेस कर दीजिएगा तो आपका बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। पर देखिए इस टाइप का बल्ब को रिपेयरिंग करने में आपको बहुत ही ज़्यादा ईजी रहता है, इसमें भी बहुत ही ज़्यादा ईजी है और भी ज़्यादा सस्ता हो गया इसमें रिपेयरिंग करने के लिए। तो देखिए इस बल्ब का अलग है लाइफ और इस बल्ब का लाइफ अलग अलग होता है दोस्तों, ये आपको पता हो ही चुका है। इसमें जो ड्राइवर सर्किट लगा हुआ है ये सब कुछ इसमें नहीं लगा हुआ है। तो देखिए लाइट में आपको देखने को सेम मिलेगा, पर देखिए लाइट में इस वाला बल्ब का ज़्यादा होगा, देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों। तो हमारे वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने व्हाट्सअप ग्रुप में ज़रूर शेयर करना, ताकि उन लोगों को भी पता चल सके कि इस बल्ब को ख़राब होने के बाद में repair कैसे करना है, कैसे खोलना है। तो चलिए दोस्तों, हमारे इस वीडियो को आप कौन सी शहर से देखते हैं, अपने प्यारे से शहर का नाम कमेंट में ज़रूर बताना दोस्तों, ताकि मैं आप सभी लोगों को थैंक्स कर सकूँ दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए हमारा वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। टेक केयर दोस्तों।